तो दोस्तों यहाँ पर आपके सीट अलॉटमेंट का जो रिजल्ट है वह आ चुका है। तो अब आगे आपको क्या करना है यहाँ पर देखिए, अब आपको बताने वाले हैं। कुछ लोग का यहाँ पर क्वेश्चन था फोर्थ राउंड में काउंसलिंग करा पाएंगे कि नहीं करा पाएंगे, जिनको मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है वह क्या करेंगे, जिनको यहाँ पर कोई भी कॉलेज नहीं मिला है वह क्या करेंगे। तो बहुत सारे आपके क्वेश्चन आए हुए हैं। तो चलिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपका ये था कि यहाँ पर देखिए सबसे पहले थर्ड राउंड का रिजल्ट आ गया, तो अब आगे क्या करना है, करना क्या होगा ये हम आपको अभी बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर जिनको अभी तक कोई भी कॉलेज और ब्रांच नहीं मिला है तो क्या चौथे राउंड में काउंसलिंग करा सकते हैं कि नहीं करा सकते हैं, ये भी आपका बहुत ही ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है। और देखिए एक क्वेश्चन आपको जो तीन हज़ार सिक्योरिटी फीस वापस मिलेगी कि नहीं मिलेगी, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में विस्तार से कवर करने वाले हैं, तो उसका आपको बिल्कुल डिटेल से समझाएंगे, तो वो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिनको थर्ड राउंड में मिले कॉलेज पसंद नहीं है तो क्या करें, क्या वह चौथे राउंड में भाग ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, इसका भी यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। फिर यहाँ पर देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके लिए हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है। इस वीडियो में लाइक का एम ढाई सौ लाइक है, आपको ढाई सौ लाइक करने ही करने हैं इस वीडियो में। देखिए आपके सभी क्वेश्चन मैं कवर कर रहा हूँ, कमेंट में जरूर आपका रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ क्योंकि बहुत सारे कमेंट हो जाते हैं, लेकिन वीडियो के माध्यम से सबका रिप्लाई देता हूँ। तो जो लोग कमेंट कर रहे हैं उनका पहले बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक भी कर रहे होंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी किए होंगे, और नहीं किया है तो कर लीजिए। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो भी आपके क्वेश्चन है वह हम इस वीडियो में कवर करेंगे। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन बच जाता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछेगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, उसके पहले आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जैसे कि आप फोर्थ राउंड में काउंसलिंग कराने जाएंगे, वहाँ पर आपके पास लिमिटेड चॉइस होंगी कि आप वहाँ पे सिर्फ दस चॉइस ही फिल कर सकते हैं। अगर आप नए कैंडिडेट हैं, पुराने कैंडिडेट सबके लिए बता रहा हूँ, तो वहाँ पे आप सिर्फ दस चॉइस ही फिल कर पाएंगे। तो वहाँ पर आपको नहीं पता होगा कि हमारी रैंक के अकॉर्डिंग हम कौन सा कॉलेज भरें। मान लीजिए आपकी रैंक है दस हज़ार, आपने सिर्फ लखनऊ और कानपुर भर दिया और यहाँ पर आप कुछ नहीं भर पाया। मान लीजिए उसमें आपको नहीं मिल पाया, दस हज़ार है, पच्चीस हज़ार है, पचास हज़ार है, कुछ भी है, मान लीजिए एक उदाहरण दे रहा हूँ, और आपको वो कॉलेज नहीं मिला तो यहाँ पर भी आप काउंसलिंग के चरणों से बाहर हो जाएंगे। फिर आपको पाँचवें में फिर काउंसलिंग करानी पड़ेगी, काफ़ी यहाँ पर आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पर आपके पास चॉइस फिल करने का कम वो होगा, तो यहाँ पर आप क्या करिए, करियर अल्फा एजुकेशन सर्विसेज से आप यहाँ पर हेल्प लीजिए। क्या है यहाँ पर, क्या आपके पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम में कम नंबर हैं तो यहाँ पर सौ परसेंट गारंटी के साथ पाएँ सरकारी पॉलिटेक्निक में एडमिशन। कुछ लोगों के क्वेश्चन थे, सर हमको सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, बस कॉलेज चाहिए, गवर्नमेंट कॉलेज होना चाहिए। तो उसके लिए आप यहाँ पर ज़रूर यहाँ पर जो दिया गया नंबर है यहाँ पर इस पर कॉल करिए, आपकी सारी क्वेरी यहाँ पर कंप्लीट, आपकी सारी, सारी क्वेरी यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है सब सॉल्व हो जाएंगे। और यहाँ पर इनसे अगर आप काउंसलिंग का पूरा प्रोसेस कराना चाहते हैं तो वो भी करा सकते हैं। और यहाँ पर सौ परसेंट गारंटी के साथ आपको ये सरकारी पॉलिटेक्निक में एडमिशन देते हैं। यहाँ पर एक्सपर्ट counsellor से बात कीजिए, दिए गए नंबर पर यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं। यहाँ पर और आपको बताते हैं आगे देखिए, कि सारी सरकारी पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने के लिए काउंसलिंग करवाएँ और एडमिशन लें। आपको पूरा एडमिशन का प्रोसेस करके देंगे। सिर्फ आपको क्या करना है, यहाँ पर दिए गए नंबर पे कॉल करना है। अगर यहाँ पर कानपुर के रहने वाले हैं तो यहाँ पर आप ये जो आपका एड्रेस दिया गया है इस पर यहाँ पर खुद जाके विजिट भी कर सकते हैं। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि देखिए फोर्थ राउंड है, फोर्थ राउंड में चॉइस आपके पास सिर्फ दस ही होंगे, तो आपको नहीं पता होगा कैसे क्या फिल करें। तो आप इनसे कॉन्टैक्ट करिए, इनसे काउंसलिंग कराइए, आपको पूरा पता चल जाएगा और यही आपको पूरी काउंसलिंग करा के देंगे, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कॉल जरूर करिएगा दिए गए नंबर पे। अब यहाँ पर हम वीडियो पे वापस लौटते हैं तो यहाँ पर देखिए यूपी पॉलिटेक्निक काउंसलिंग। अब आपको पता है कि थर्ड राउंड का जो रिजल्ट है वह एक दिन लेट से आया है, आना था कल लेकिन आया है आज शाम को। तो यहाँ पर अब आगे क्या करना है तो अब उसी का डिस्कशन करने वाले। देखिए जिनका थर्ड राउंड का रिजल्ट आ गया है, जिनको मनपसंद कॉलेज मिल गया है, वह जाइए आराम से आप एडमिशन लीजिए, फ्रिज कीजिए और अपनी एडमिशन फीस पूरी जमा कीजिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराइए। तो ये आपको प्रोसेस करना होगा। फिर से समझ लीजिए, जिनको मनपसंद कॉलेज मिल गया क्या करना है, आपको फ्रिज करना है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो आपने सेंटर चूज़ किया है वहाँ पे जाइए, डॉक्यूमेंट वेरीफाई करिए। जब आप वेरीफाई करके आएंगे दस पंद्रह मिनट बाद आपका क्या होगा, जो आपका फीस पेमेंट का लिंक है वह आपका जनरेट कर दिया जाएगा। तो आप फीस पेमेंट करेंगे, आपका एडमिशन डन हो जाएगा। तो ये फ्रिज वाले कैंडिडेट के लिए है। अब यहाँ पे देखिए जिनको कोई भी कॉलेज नहीं मिला है पहले उनकी बात कर लेते हैं, जिनको मिला है पसंद नहीं उनकी बात बाद में करेंगे। तो जिनको यहाँ पर कोई भी कॉलेज और ब्रांच नहीं मिला है तो क्या वह चौथे राउंड में काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं? तो यहाँ पर देखिए कई सारे लोग ऐसे थे जिनको नहीं पता था कि फर्स्ट राउंड में अगर हमने यहाँ पर चॉइस फिलिंग और लॉकिंग कर दी तो बाद में हम चेंज नहीं कर पाएंगे। कई लोगों को ये पता नहीं था, तो यहाँ पर उन्होंने सिर्फ चार ही चॉइस फिल की, पांच ही चॉइस फिल की, एक ही दो कॉलेज फिल की। तो यहाँ पर अब आपके पास चौथे राउंड में मौका होगा कि यहाँ पर आपकी जो चॉइस है वो आप चेंज कर पाएँ। तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नया नहीं करना है, उसी आपको रजिस्ट्रेशन और उसी आपको रोल नंबर और पासवर्ड से लॉगिन करना है और फिर से आपको चॉइस फिल करने का मौका मिलेगा। तो जिनको अभी तक कोई कॉलेज नहीं मिला था तो वह यहाँ पर आराम से अपना चौथे राउंड में दस चॉइस फिल करके अपना कॉलेज जो लेना चाहें ले सकते हैं। और यहाँ पर याद रखिएगा दस चॉइस का मतलब मैंने आपको कई बार बताया हुआ है। अगर आपने गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कानपुर में मान लीजिए पहले आपने मैकेनिकल सेलेक्ट किया, फिर आप यहाँ पे मैकेनिकल प्रोडक्शन सेलेक्ट किए, फिर यहाँ पर मान लीजिए आपने मैकेन मान लीजिए आपने केमिकल सेलेक्ट कर लिया, सिविल सेलेक्ट कर लिया, तो जितनी आप ब्रांचें इस कॉलेज में सेलेक्ट कर लेंगे वह आपकी चार, मान लीजिए चार ब्रांच सेलेक्ट की तो चार चॉइस हो जाएंगी। इसी तरह आपने लखनऊ में किया, आपने वहाँ पे चार चॉइस सेलेक्ट कर ली तो वह आपकी आठ टोटल हो जाएंगी कानपुर और लखनऊ का मिला के। ऐसा नहीं है कि आपने गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कानपुर में कितनी भी ब्रांचें भर दी वह आपकी एक चॉइस होगी, ऐसा नहीं है। आपको वहाँ पर ऑप्शन आएगा government polytechnic Kanpur mechanical, government polytechnic Kanpur mechanical auto, government polytechnic Kanpur civil, government polytechnic Kanpur electrical, government polytechnic Kanpur chemical. तो जितनी आप ये भर देंगे वह उतनी आपकी चॉइस मानी जाएंगी, ये आपको याद रखना है।
तो जिनको यहाँ पर नहीं मिला है तो जैसे मैंने अभी बताया एक्सपर्ट counsellor को जो मैंने नंबर दिया था वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा, उनसे बात कर लीजिएगा, आप उसके हिसाब से यहाँ पर काउंसलिंग भी करा सकते हैं। तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी रैंक के अकॉर्डिंग आपको कौन सा कॉलेज भरना चाहिए। तो ये यहाँ पर हो गया, जिनको अभी तक कोई भी कॉलेज और ब्रांच नहीं मिला है तो वो चौथे राउंड में काउंसलिंग करा सकते हैं। तो इसका आंसर है यस, आप डेफिनेटली आप ये करा सकते हैं और जो भी आपने चॉइस वगैरह फिल की थी उनको आप चेंज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिनको थर्ड राउंड में मिले कॉलेज पसंद नहीं है तो वह क्या चौथे राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं? तो इसका आंसर है यस। तो यहाँ पर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं चौथे राउंड में। अगर मान लीजिए आपको फर्स्ट राउंड में फ्लॉट कराया वही कॉलेज मिला, सेकेंड राउंड में फ्लॉट किया वही कॉलेज मिला, थर्ड राउंड में फ्लॉट कराया वही कॉलेज मिला, तो आप क्या कीजिए, उसको उसी तरह छोड़ दीजिए, आपकी वह सीट निरस्त कर दी जाएगी उस राउंड में। उसके बाद नेक्स्ट राउंड में आप पार्टिसिपेट कर पाएंगे, आपको चॉइस चेंज करने का भी मौका मिलेगा और यहाँ पर नई चॉइस फिल करने का भी मौका मिलेगा। और यहाँ पर जो आपने तीन हज़ार रुपये जमा किए हैं सिक्योरिटी फीस, वह आपके इधर की ओर ट्रांसफ़र कर दी जाएंगे, ये आपके बेकार नहीं होंगे, ये आपके चौथे राउंड के लिए ट्रांसफ़र कर दी जाएंगे, तो आपको फिर से जमा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आपको याद रखना है। कुछ लोग यहाँ पर पूछ रहे थे सर तीन हज़ार फिर से जमा करने पड़ेंगे क्या हमको, या चौथे राउंड में जाते हैं? तो ऐसा नहीं है, वही आपके ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। चौथे राउंड में आपके पास सिर्फ लिमिट क्या होगी, लिमिट ये होगी कि आप सिर्फ दस चॉइस फिल कर पाएंगे, आपकी ये लिमिट हो जाएगी। और यहाँ पर एक लिमिट और होगी कि यहाँ पर अदर स्टेट के कैंडिडेट भी आपके पास काउंसलिंग, आपके साथ काउंसलिंग कराएंगे, तो यहाँ पर कैंडिडेट की संख्या बढ़ जाएगी। तो ये यहाँ पर कुछ लिमिट होंगी और यहाँ पर आप चॉइस चेंज कर पाएंगे, दस चॉइस फिल कर पाएंगे। और आगे मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया। और एक, एक चीज़ और याद रखना है कि आप यहाँ पर फ्लॉट नहीं कर पाएंगे। अगर आपने यहाँ पर आपको कॉलेज मिलता है तो आप लीजिए, अगर छोड़ दिया तो आप पाँचवें राउंड की भी काउंसलिंग में भाग नहीं ले पाएंगे, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर जिनको कॉलेज नहीं पसंद है वह क्या कर सकते हैं, उसको उसी तरह छोड़ दीजिए। आप यहाँ पर चौथे राउंड का जब प्रोसेस स्टार्ट होगा उसमें आप यहाँ पर अपनी चॉइस फिलिंग वगैरह करके फिर से आप काउंसलिंग करा सकते हैं। तो ये आपको याद रखना है। तो ये जो आपके क्वेश्चन थे मैंने कवर कर दिए हैं। उम्मीद है कि आपके जो भी आपके यहाँ पर क्वेश्चन थे उनके आंसर मिल गए होंगे। आगे आपके जो भी क्वेश्चन है कमेंट करके ज़रूर पूछेगा, एक बार हम आपके सभी क्वेश्चन का शॉर्ट में आंसर दे देते हैं। पहला क्वेश्चन था कि आगे आपको क्या करना है। तो अगर आपका कॉलेज पसंद है, मिल गया आपको जो आपका मनपसंद कॉलेज है, तो आप यहाँ पर फ्रीज कीजिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराइए, फीस जमा कीजिए, आपका प्रोसेस डन हो जाएगा। उसके बाद अगर आपको कोई कॉलेज नहीं मिला है तो यहाँ पर आप आगे तो कुछ कर नहीं पाएंगे, तो आप डायरेक्ट चौथे राउंड के जब यहाँ पर आपका प्रोसेस स्टार्ट हो तो वहाँ पे आप जाके आपने फिर से यहाँ पर चॉइस फिल लॉक कीजिए। उसके बाद आगे सीट अलॉटमेंट का आपके रिजल्ट का इंतजार करना है। ध्यान रखना है सिर्फ दस चॉइस फिल करने का ही मौका मिलेगा, तो इसलिए जो एक्सपर्ट counsellor के नंबर दिए गए हैं इन पे आप ज़रूर कॉल कीजिएगा। और आपको सरकारी कॉलेज चाहिए तो आपको ज़रूर करना भी चाहिए, ये मेरी आपके लिए रिकमेंडेशन होगी।
आगे यहाँ पर जिनको यहाँ पर कॉलेज पसंद नहीं हुए क्या कर सकते हैं, तो आपको उसको उसी तरह छोड़ देना है। चौथे राउंड में फिर से वो आपकी सीट निरस्त हो जाएगी और आपके तीन हज़ार रुपये बेकार नहीं होंगे, ये आपको याद रखना है। आगे वही आपके ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे और यहाँ पर चौथे राउंड में आप फ्लॉट नहीं कर पाएंगे, आपकी सीट फ्रिज मानी जाएगी। अगर आप छोड़ देते हैं उसको तो आप पाँचवें राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, तो ये आपको याद रखना है। तो उम्मीद है आपके सभी क्वेश्चंस का आंसर मिल गया होगा। दिए गए नंबर पे जो एक्सपर्ट counsellor हैं उनसे बात करिए। करियर अल्फा एजुकेशन सर्विसेज की मैं बात कर रहा हूँ। तो चलिए अभी के इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। उम्मीद है आपके सभी क्वेरी क्लियर हो गई होंगी। तो इस वीडियो में जो लाइक का एम था ढाई सौ लाइक, उसको जरूर करिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।